जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता है MTTV INDIA. और आज बात ईरान अमेरिका के तनाव के कारण बढ़ते कच्चे तेल के दाम की। खाड़ी क्षेत्र में फौजी तनाव के कारण कच्चे तेल के दाम में जोरदार तेजी आई है। ब्रेंट क्रूड और वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट यानी डब्ल्यूटीआई के दाम में
Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
शुक्रवार को तीन फीसदी से ज्यादा का उछाल आया है। ब्रेंट क्रूड का भाव उनहत्तर डॉलर प्रति बैरल के ऊपर चला गया है, जबकि डब्ल्यूटीआई का भाव तिरसठ डॉलर प्रति बैरल से ऊपर बना हुआ है। आपको बता दें कि भारत ब्रेंट क्रूड ही खरीदता है और इसकी कीमतें बढ़ने का सीधा असर भारत में पेट्रोल, डीजल और गैस की कीमतों पर पड़ेगा। खाड़ी क्षेत्र में फौजी तनाव का असर भारतीय शेयर बाजारों के साथ तमाम एशियाई बाजारों पर भी पड़ा है। आपको बता दें कि क्रूड ऑयल यानी कच्चा तेल दो तरह का होता है, जिनमें एक है ब्रेंट क्रूड जो लंदन में ट्रेड होता है, वहीं डब्ल्यूटीआई जो अमेरिका में ट्रेड होता है। और अब अमेरिका और ईरान के बीच मौजूद तनाव को देखते हुए जानकारों के अनुसार ब्रेंट क्रूड का दाम 70 डॉलर प्रति बैरल को पार कर सकता है। दरअसल इराक में अमेरिकी हवाई हमले में ईरान के एक कमांडर की मौत हो गई थी। इससे खाड़ी क्षेत्र में फौजी तनाव बढ़ गया है। इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड का दाम सितंबर से उच्च स्तर पर बना हुआ है। बाजार विशेषज्ञों के अनुसार तेल के दाम में और तेजी आएगी। ऐसे में भारत में पेट्रोल और डीजल समेत तमाम पेट्रोलियम उत्पादों के दाम में इजाफा हो सकता है। नए साल में शुक्रवार को लगातार दूसरे दिन देश में पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी हुई। इससे पहले 1 जनवरी 2020 से रसोई गैस, रसोई सिलेंडर के दाम में बढ़ोतरी हो गई थी। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।